Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. अगर आप इस चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आज हम सॉल्व करेंगे 6th class mathematics chapter 3 exercise 3.2। यहाँ पर देख सकते हैं आप एक्सरसाइज 3.2 क्या कह रहे हैं यहाँ पे, write the following, write the factors of the following number. इसके हमको फैक्टर्स निकालना है, तो जो भी टेबल में आ गया आएगा उसको हम फैक्टर्स कहते हैं। देखिए फर्स्ट बिट हम ले लेंगे थर्ड, 36, इसके फैक्टर्स हम एलसीएम मेथड से निकालेंगे। एलसीएम टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। तो क्या हो जाएंगे यहाँ पे factors, factors of 36 is two into two into three into three, ये फैक्टर्स हो जाएंगे। और 1 के टेबल में भी आएगा, 1 भी फैक्टर्स इसको आप लिख सकते हैं। और फैक्टर्स लिखना है इसके, और कोई से टेबल में आ रहा है तो इसके और भी फैक्टर्स निकाल सकते हैं। 1 के टेबल में आएगा, 2 के टेबल में आएगा, 3 के टेबल में आएगा, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स होगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन से नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, एट इंटू ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स वन ज़ा थर्टी सिक्स, ये सारे टेबलों में ये आएगा। ये सभी इसके फैक्टर्स बनेंगे। सेकंड वाला 23, ये 23 के फैक्टर्स हमको बनाना है तो कोई भी टेबल में नहीं आएगा, सिर्फ एक ही टेबल में आएगा, ट्वेंटी थ्री वन ज़ा ट्वेंटी थ्री। तो इसके फैक्टर्स बन रहे हैं ट्वेंटी थ्री इंटू वन, तो ये फैक्टर्स क्या हो जाएंगे इसके, 23 और 1, ये दो ही इसके फैक्टर्स होंगे। नेक्स्ट थर्ड बिट है 96, 96, ये 96 के फैक्टर्स आप ले सकते हैं। देखिए टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, ये सारे इसके फैक्टर्स बन रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे 96 के फैक्टर्स 2 और क्या बन रहे हैं, ये two into two into two into two, five time two है और थ्री वन टाइम है, ये वन टाइम। और कौन से टेबल में आएगा वो टेबल भी आप लिख सकते हैं। देयरफॉर फैक्टर्स 1, 2 के टेबल में आएगा, 3 के टेबल में आएगा, 4 के टेबल में आएगा, 8 के टेबल में भी 96 आएगा, 16 के टेबल में 96 आएगा, 32 के टेबल में 96 आएगा, 48 के टेबल में 96 आएगा, 96 के टेबल में 96 आएगा, ये सभी टेबलों में 96 आएगा।
सेकंड देखिए, which of the following pair of co prime. Co prime हम किसको कहते हैं? अगर कोई भी नंबर के अंदर, ये दोनों के अंदर एक कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। अगर कॉमन फैक्टर आ रहा तो वो को प्राइम नहीं होगा, कॉमन फैक्टर नहीं आना चाहिए। सेकंड के अंदर देखेंगे फर्स्ट बिट 18 है और एक है 35। देखेंगे हम इसका एलसीएम ले लेंगे। 18 का अगर आप ले रहे तो टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। थर्टी फाइव का आप ले रहे तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवन वन ज़ा सेवन। तो अब यहाँ पर 18 के फैक्टर्स हो गए two into three into three into one. Thirty five के फैक्टर्स हो गए five into seven into one. ये दोनों के कॉमन के कॉमन सिर्फ 1 है तो 1 तो सभी टेबल में आ जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये 18 के फैक्टर्स है, 18 के ये फैक्टर्स है। तो यहाँ पर लिखेंगे there is no common factors, no common factors. देखिए यहाँ पे 2 2 3 3 डिफरेंट numbers है, इसलिए no common factors. 18 and 35 are co prime number लिख सकते हैं आप, को प्राइम नंबर ये लिख सकते हैं। 216 215 के अंदर देखेंगे हम, 215 216, सेकेंड बिट 216 215, ये दोनों को प्राइम होते हैं या नहीं होते हैं। अब यहाँ पर आप 216 का एलसीएम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा जीरो, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। टू फिफ्टीन के अगर आप निकालेंगे यहाँ पर आप फाइव से, फाइव वन ज़ा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर्टी थ्री वन ज़ा फोर्टी थ्री। देखिए यहाँ पर हम लिख सकते हैं 216 के factors two into two into two into three time, three into three into three three time. 215 के फैक्टर्स है फाइव इंटू फोर्टी थ्री। ये दोनों के अंदर कोई भी नंबर कॉमन नहीं है, तो इसलिए हम लिख सकते हैं therefore 216 215 are co prime लिख सकते हैं आप, को प्राइम numbers. इस तरह आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। सेकेंड और थर्ड, फोर्थ, थर्ड और फोर्थ बिट आपको होमवर्क के लिए छोड़ रहा हूं, आप सॉल्व कर सकते हैं इसको। अब हम थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। What is the greatest prime number between nine and one one twenty. देखिए प्राइम numbers बहुत आसान क्वेश्चन है। थर्ड, 1 से 20 के बीच के प्राइम numbers. टू प्राइम नंबर उसको कहते हैं जो 1 से मल्टीप्लाई होगा या अपने आप से मल्टीप्लाई होगा, बस दो ही फैक्टर्स होंगे। मोर देन 2 फैक्टर्स रहेंगे तो वो कॉम्पोजिट नंबर होगा, सिर्फ दो फैक्टर्स आएंगे, 2 3 5 Seven, two three five seven eleven thirteen seventeen nineteen, ये प्राइम नंबर्स है वन और ट्वेंटी के बीच में। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है यहाँ पे? नाइनटीन है। तो यहाँ पर greatest, greatest prime number between one and twenty is equal to nineteen, इस तरह आप इसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए fourth, find the prime and composite number between ten and thirty. Ten and thirty के बीच में प्राइम numbers और कॉम्पोजिट नंबर दोनों भी हमको लिखना है। अब फोर्थ, पहले हम लिखेंगे प्राइम numbers टेन और थर्टी के बीच के, कौन सा कौन से आएंगे? Eleven, thirteen, seventeen, nineteen, twenty three, twenty nine, ये हो गए प्राइम numbers. अब मोर देन टू फैक्टर्स आते हैं, उसको कहते हैं कॉम्पोजिट नंबर। कॉम्पोजिट नंबर हम लिखेंगे, बहुत सारे आएंगे, ट्वेल्व आएगा, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, क्योंकि ट्वेल्व अगर ले लेंगे टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व होएगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होएगा, थ्री फोर ज़ा, बहुत सारे फैक्टर्स होंगे इसके। मोर देन टू फैक्टर्स जो भी होंगे वो कॉम्पोजिट नंबर होंगे। और एटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन भी होगा, ट्वेंटी टू भी होगा, ट्वेंटी फोर भी होगा, ट्वेंटी फाइव भी होगा, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट, ये सभी फैक्टर्स टेन और थर्टी के बीच के कॉम्पोजिट numbers होंगे। नेक्स्ट देखिए fifth one, the number seventeen and seventy one are prime number. Seventeen और सेवेंटी वन दोनों प्राइम numbers है। Both this numbers have same digit, इसके अंदर वन है, यहां पर भी वन है, सेम डिजिट है one seven. Find the more such pair prime numbers below hundred. इस तरह के और हमको दो प्राइम numbers हमको मालूम करना है और मालूम कर सकते हैं हम आसानी से। क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये? क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए यहाँ पर हम सेवनटीन और सेवेंटी वन इस वाले प्राइम numbers दो करना है। एक ले सकते हैं थर्टीन और थर्टी वन ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर वन आ रहा है, यहाँ पर वन। एक और ले सकते हैं हम सेवेंटी नाइन ले सकते हैं, नाइन्टी सेवन ले सकते हैं। इस तरह एग्जाम्पल आप आसानी से बना सकते हो। सिक्स देखिए, write three pair of twin prime numbers below twenty. Below twenty के अंदर ट्विन प्राइम numbers माने दो, दो डिजिट वाले प्राइम numbers हमको मालूम करना है, ट्विन प्राइम numbers. तो यहां पर हम लिख सकते हैं twin prime numbers. Twin prime numbers कौन से कौन से हो गए? थ्री, फाइव और क्या होगा फाइव सेवन और क्या होगा इलेवन थर्टीन। ये हो गए twin prime numbers. Write two prime numbers whose product thirty five. दो प्राइम numbers लिखना है जिसका प्रोडक्ट क्या होगा थर्टी फाइव होगा। तो ये बहुत आसान है सेवेंथ वाला। दो प्राइम numbers कौन से कौन से होंगे वो? प्राइम नंबर सेवन होगा, फाइव होगा। सेवन फाइव क्या होंगे? थर्टी फाइव होंगे।
Next eight, express thirty six as the sum of two digit two odd prime. क्या करना है हमको, थर्टी सिक्स को टू ऑड प्राइम numbers हमको बनाना है। तो ये भी बहुत आसान है। देखिए एट वाला थर्टी सिक्स है, दो ऑड numbers लेना है जिसको ऐड करने पर थर्टी सिक्स आना है। एक सेवनटीन लेंगे, एक नाइनटीन लेंगे, ये दोनों को ऐड करने पर थर्टी सिक्स, सेवनटीन भी ऑड है और नाइनटीन भी ऑड है। Write seven consecutive composite number less than hundred. Consecutive composite number लिखना है वन से हंड्रेड के बीच के। चलिए कॉन्सेक्यूटिव ऑड numbers हमको लिखना है सेवन, तो क्या होएगा ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety five, ninety six, ये कॉन्सेक्यूटिव नंबर हो जाएंगे। और कोई भी आप लिख सकते हैं। टेंथ वाला देखिए, express fifty three as a sum of three primes. Fifty three को हम थ्री प्राइम numbers में बनाना है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या दे रखा है, फिफ्टी थ्री। ये फिफ्टी थ्री को ऐसे numbers प्राइम numbers बनाना है जिसको ऐड करने पर हमको फिफ्टी थ्री आएगा। थर्टीन एक प्राइम नंबर होगा, सेवनटीन एक प्राइम नंबर होगा, थर्टीन सेवनटीन कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे thirty. Thirty plus twenty three add करेंगे तो टोटल हो जाएगा फिफ्टी थ्री। इलेवेंथ वाला, write two prime numbers whose difference is ten. दो प्राइम numbers लिखना है जिसका डिफरेंस क्या होगा, टेन होगा। तो जिसका डिफरेंस टेन होगा तो हम क्या लिखेंगे, टू प्राइम numbers में एक थर्टी वन लिख सकते हैं और एक फोर्टी वन लिख सकते हैं। ये दोनों का डिफरेंस टेन है। अगर आप forty one minus thirty one कीजिए इसका डिफरेंस आ जाएगा टेन। तो इस तरह आप ये दोनों को लिख सकते हैं। Write three pair of prime numbers less than twenty whose sum is divided by, divisible by five. क्या करना है, ऐसे numbers लेना है जिस प्राइम numbers ट्वेंटी से कम, जिसको ऐड करने पर फाइव से डिवाइड भी होगा। ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जिसको डिवाइड करने पर फाइव से इसको डिवाइड होना है और हमको लेना है प्राइम numbers, दो प्राइम numbers लेना है जो डिवाइड करने पर। एक ले सकते हैं टू थ्री, क्योंकि टू प्लस थ्री हो जाएगा फाइव, ये फाइव से डिवाइड होगा। एक और ले सकते हैं सेवन और एटीन, सेवन और एटीन, इसको ऐड करने पर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। इसको अगर आप डिवाइड कर सकते हैं फाइव से, फाइव फाइव से क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। एक ले सकते हैं थर्टीन सेवनटीन, ये दोनों को अगर आप ऐड करेंगे तो हो जाएगा थर्टी, ये भी डिवाइड होगा फाइव से। इस तरह आप numbers को सॉल्व कर सकते हो।